गाइस, Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 2 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का 1 Year मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस 1 Year मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोर्स से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Who is the governor of Kerala? Kerala के राज्यपाल कौन है? ऑप्शंस हैं आर एन रवि, अब्दुल नज़ीर, बनवारी लाल पुरोहित या फिर आरिफ मोहम्मद खान। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Who has been appointed as the president elect of FICCI for 2023-24? 2023-24 के लिए फिक्की के निर्वाचित अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, अनीश शाह। आपको जानना चाहिए महिंद्रा ग्रुप के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि सीईओ अनीश शाह, ये फिक्की यानी कि federation of Indian chambers of commerce and industry के प्रेसिडेंट होंगे 2023-24 के लिए और ये सक्सीड करेंगे सुब्रकांत पांडा को। फिक्की की स्थापना 1927 में हुई थी, ये आपको याद रखना है क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, पहले भी पूछा गया है। फिक्की का हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। What is S and P Global Ratings revised growth forecast for India in fiscal year 24? वित्त वर्ष 24 में भारत के लिए एस एंड पी ग्लोबल रेटिंग्स का संशोधित विकास पूर्वानुमान क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी है 6.4%।
आपको जानना चाहिए American rating agency S and P Global Ratings, इन्होंने इंडिया की जो ग्रोथ फोरकास्ट है फिस्कल 24 के लिए इसे रिवाइज किया है। पहले 6% इन्होंने बताया था, लेकिन अब 6.4% इन्होंने एस्टिमेट किया है और आरबीआई का जो एस्टिमेट है 6.5% उसके बिल्कुल पास अब ले आए हैं अपने एस्टिमेट को। इन्होंने फिस्कल ट्वेंटी फिस्कल ईयर 25 के लिए जो ग्रोथ एस्टिमेट है उसको 0.5% से कम किया है, यानी कि 6.4% अप कर दिया है और कहा है कि फिस्कल 26 और 27 में जो इकोनॉमी है ये बाउंस बैक करेगी 7% ग्रोथ के साथ। इन्होंने फिस्कल 24 में इन्फ्लेशन रेट 5.5% बताई है और फिस्कल 25 में ये घटकर 4.5% हो जाएगी। वहीं फिस्कल 26 27 में 4.7% रहने की उम्मीद है। और एजेंसीज की अगर हम देखें, थोड़ा सा रिवाइज करें तो आईएमएफ ने फिस्कल 24 के लिए 6.3% बताया हुआ है और वर्ल्ड बैंक ने और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 6.3% बताया हुआ है। वहीं गोल्डमैन सैक्स ने भी 6.3% बताया हुआ है। इस चार्ट से भी आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, टेलीग्राम पर भी शेयर किया है मैंने। अब एग्जाम आ रहा है आपका तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। When is the International Day for the Abolition of Slavery observed? अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है दिसंबर सेकेंड। देखिए International Day for the Abolition of Slavery ये 2 दिसंबर को हर साल मनाया जाता है। इस बार इसका थीम है fighting slavery's legacy of racism through transformative education. Modern slavery एक शब्द है, इसका क्या मतलब होता है मॉडर्न स्लेवरी? यानी कि इस तरह की प्रैक्टिसेस जो आज भी आ, हम जो है प्रैक्टिस में लाते हैं, जैसे force labour, debt bondage, forced marriage, human trafficking, खास करके किसी व्यक्ति से ऐसा काम करवाना जिसे वो रिफ्यूज़ नहीं कर सकता क्योंकि उसे धमकी मिली हो या फिर कोई वायलेंस हो सकता हो, है ना, एब्यूज़ ऑफ पावर किसी ने किया हो, तो वो सभी मॉडर्न स्लेवरी के तहत आते हैं। Which country recently unveiled Fateh two hypersonic ballistic missile? हाल ही में किस देश ने फतेह टू हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल का अनावरण किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा ईरान। आपको जानना चाहिए हाल ही में ईरान ने अपनी नई and improved hypersonic weapon Fateh two को अनवेल किया है। इसका मतलब फारसी में होता है कॉन्करर और ये एक हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल है। Hypersonic missile is a weapon system that flies at least at the speed of Mach 5, यानी कि स्पीड ऑफ साउंड के 5 गुना स्पीड से जो है हाइपरसोनिक मिसाइल ये जो है चलती है।
In 2022, which two countries were the top beneficiaries of the European Union's Generalized System of Preferences Schemes? 2022 में कौन से दो देश यूरोपीय संघ की सामान्यीकृत वरीयता प्रणाली योजनाओं के शीर्ष लाभार्थी थे? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा इंडिया एंड इंडोनेशिया। आपको जाना चाहिए इंडिया और इंडोनेशिया ये टॉप टू बेनिफिशरीज रहे हैं यूरोपियन यूनियन की generalised system of preferences schemes के तहत, ठीक है, 2022 में। क्लोथिंग, मशीनरी, फुटवियर, इनमें इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा जो है कस्टम ड्यूटी में छूट मिली है। आपको जानना चाहिए जो ये जीएसपी स्कीम है यानी कि जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस, ये पहले तो आपको ये पता होना चाहिए किससे संबंधित है, यूरोपियन यूनियन से संबंधित है। तो इसमें यूरोपियन यूनियन क्या करता है, कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स जो किसी कंट्री से आ रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज से आ रहे हैं, तो उनमें या तो जीरो कस्टम ड्यूटी लगाता है या कस्टम ड्यूटी रिड्यूस कर देता है, मतलब उनको प्रेफरेंशियल प्रोडक्ट्स के तौर पर उन्हें चिन्हित कर देता है, ठीक है। तो इंडिया और इंडोनेशिया सबसे ज़्यादा ऐसे प्रोडक्ट्स रहे हैं, ये कहने का मतलब है। Cricketer Rashid Khan has been appointed as the brand ambassador for which sports gaming platform? Cricketer Rashid Khan को किस खेल गेमिंग प्लेटफॉर्म का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है स्पोर्ट्स बाजी। देखिए स्पोर्ट्स बाजी जो कि इंडिया का एक स्पोर्ट्स गेमिंग प्लेटफॉर्म है, इन्होंने अफगानिस्तान के प्लेयर राशिद खान को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। और कुछ ब्रांड एम्बेसडर देख लेते हैं। एज इट इज़ न्यूट्रिशन जो कि एक fitness and sports nutrition company है, इन्होंने रविंद्र जडेजा जो कि भारतीय क्रिकेटर हैं, इन्हें अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया। पतंजलि फूड्स लिमिटेड ने former Indian cricket team captain M S Dhoni को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है महाकोश एंड सन रीच ब्रांड्स के लिए। नो रिपब्लिक जो कि एक इंडियन लाइफस्टाइल टेक्नोलॉजी ब्रांड है, इन्होंने फरहान अख्तर और शिबानी अख्तर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। ऑप्टिमम न्यूट्रिशन ने इंडिया के जेवलिन स्टार नीरज चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। In November, envoys of how many countries presented credentials to the President of India? नवंबर में कितने देशों के राजदूतों ने भारत के राष्ट्रपति के समक्ष परिचय पत्र प्रस्तुत किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है सिक्स। देखिए president of India Draupadi Murmu, इनके समक्ष Ireland, Bosnia and Herzegovina, Armenia, Malaysia, Mali and Marshall Islands, इन छह कंट्रीज़ के एम्बेसडर या हाई कमिश्नर्स ने द्रौपदी मुर्मू के सामने अपने क्रेडेंशियल्स पेश किए हैं। तो इनकी जब नियुक्ति होती है तो जो है राष्ट्रपति के सामने इनकी प्रस्तुति होती है। तो ये हैं छह कंट्रीज़ के, ठीक है। इनके नाम आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं है, बस आप याद रखिएगा कि कितने ने, क्योंकि ये बैंक में एक बार पूछा गया था क्वेश्चन, तो इसलिए मैंने सोचा कि इसको इंक्लूड कर लेते हैं। इसी तरह से पूछा गया था और कि कितने देशों के राजदूतों ने भारत के राष्ट्रपति के समक्ष परिचय पत्र प्रस्तुत किए।
Which state government signed MOUs with CSIR and DRDO to promote research in medical sector? किस राज्य सरकार ने चिकित्सा क्षेत्र में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए CSIR और DRDO के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा उत्तर प्रदेश। आपको जानना चाहिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने Lalitpur, Lalitpur bulk drugs park में रिसर्च एंड इनोवेशन को बढ़ाने के लिए, टेक्नोलॉजी के साथ इसको इंटीग्रेट करने के लिए और high quality and affordable medicine, medical devices यहाँ पर उपलब्ध कराने के लिए CSIR यानी कि council of scientific and industrial research and DRDO यानी कि defence research and development organisation के साथ MOU साइन किए हैं और इनको अपना नॉलेज पार्टनर नियुक्त किया। From which helicopter was the naval anti-ship missile short range NASMSR successfully tested? नौसेना एंटी शिप मिसाइल शॉर्ट रेंज का सफलतापूर्वक परीक्षण किस हेलीकॉप्टर से किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है Sea King 42B maritime helicopter. देखिए defence research and development organisation DRDO ने इंडियन नेवी के साथ मिलकर successfully naval antiship missile short range NASMSR का परीक्षण किया है Sea King 42B maritime helicopter से। ये दूसरा टेस्ट है इस मिसाइल का और इससे पहले 18 मई 2022 में उड़ीसा के बालासोर से टेस्ट किया गया था। It is a helicopter fired missile capable of destroying small boats or offshore patrol vessels at a maximum range of 55 kilometers while traveling at 0.8 Mach. Lakshmi Ramakrishna Srinivas has been appointed as additional director of each bank. Lakshmi Ramakrishna Srinivas को किस बैंक का अतिरिक्त निदेशक नियुक्त किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है साउथ इंडियन बैंक। देखिए लक्ष्मी रामकृष्ण श्रीनिवास इनको साउथ इंडियन बैंक का एडिशनल डायरेक्टर अपॉइंट किया गया है, वो भी तीन साल के पीरियड के लिए। साउथ इंडियन बैंक की बात करते हैं, सीईओ मुरली रामकृष्णन है, हेडक्वार्टर त्रिशूर केरल में है, टैगलाइन है experience next generation banking. Under which initiative an MOU was signed between the Department of Social Justice and Empowerment and ISKCON? किस पहल के तहत सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग और इस्कॉन के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा नशा मुक्त भारत अभियान। आपको जानना चाहिए भारत में जो ड्रग एब्यूज की समस्या है, ठीक है, तो उसके निदान के लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है department of social justice and empowerment government of India and ISKCON international society for Krishna consciousness के बीच में, और किसके तहत? नशा मुक्त भारत अभियान के तहत। The initiative aims to synergize efforts in curbing drug uses specially among the youth. नशा मुक्त भारत अभियान आपको जाना चाहिए 15 अगस्त 2020 को लॉन्च किया गया था ministry of social justice and empowerment के द्वारा। फिलहाल ये 372 आइडेंटिफाइड मोस्ट वल्नरेबल डिस्ट्रिक्ट्स में चालू है।
Survey of India and which company tied up for a three dimensional digit twin mapping programme in India. हाल ही में स्वास्थ्य सेवा संचार में उत्कृष्ट योगदान के लिए, ओह माफ़ कीजिएगा, इसका हिंदी कन्वर्ट करना मैं भूल गया, माफ़ी चाहूँगा, ये कल वाले क्वेश्चन की हिंदी आ गई। देखिए सर्वे ऑफ इंडिया और विच कंपनी, और किस कंपनी ने three dimensional digital twin mapping programme के लिए टाई अप किया है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा जेनेसिस इंटरनेशनल। आपको जानना चाहिए national mapping agency, survey of India and Genesis International, जो कि एक इंडियन मैपिंग कंपनी है, इन्होंने एक स्ट्रेटजी टाई अप किया है भारत में थ्री डायमेंशनल यानी कि three D digital twin mapping programme के लिए। जेनेसिस इस तरह से पहली कंपनी बन गया है जिसने सर्वे ऑफ इंडिया के साथ डिजिटल ट्विन मैपिंग के लिए एग्रीमेंट किया है। यहाँ आपको जानना चाहिए सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में, इसका हेडक्वार्टर्स देहरादून उत्तराखंड में है। इसकी स्थापना सत्रह सौ सड़सठ में हुई थी और हाल ही की नियुक्ति है, इनके नए सर्वेयर जनरल बने हैं हितेश कुमार एस मकवाना। तो महत्वपूर्ण अपॉइंटमेंट है ये। A new species of music frog Nidirana Nodihing was discovered in which state? Music मेंढक की एक नई प्रजाति निदिराना नोआदिहिंग की किस राज्य में खोजी गई? सही आंसर ऑप्शन डी है अरुणाचल प्रदेश। देखिए साइंटिस्ट ने म्यूजिक फ्रॉग की नई स्पीसीज अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश में खोजी है। इसका नाम है निदिराना नोदिहिंग। तो इसके जो दोनों मेल एंड फीमेल दोनों ही वोकल हैं। New species was named after the Noa Dihing river. इस नए इस रिवर के नाम पर इस म्यूजिक फ्रॉग का नाम रखा गया है। The Asian Development Bank ADB has approved 500 million US dollar loan to improve medical infrastructure in which state? एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में चिकित्सा बुनियादी ढांचे में सुधार के लिए 500 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? सही आंसर ऑप्शन सी है महाराष्ट्र। देखिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 500 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है महाराष्ट्र राज्य में जो tertiary health care and medical education है उसकी क्वालिटी इन्हेंस करने के लिए। और साथ ही आपको जाना चाहिए एल एन टी फाइनेंस जो कि एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, इसने भी एक फाइनेंसिंग एग्रीमेंट साइन किया है एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ 125 मिलियन यूएस डॉलर का to support financing in rural and peri urban areas in India, particularly for women borrowers. Indraprastha Gas Limited and which bank announced partnership to facilitate the use of digital rupee at IGL stations in the Delhi NCR region? Indraprastha Gas Limited IGL और किस बैंक ने दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में आईजीएल स्टेशनों पर डिजिटल रुपए के उपयोग की सुविधा के लिए साझेदारी की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन डी है IndusInd bank.
देखिए, Indraprastha gas limited and IndusInd bank, इन्होंने पार्टनरशिप की है ताकि जो Indraprastha gas limited IGL station है दिल्ली एनसीआर रीजन में, यहाँ पर डिजिटल रुपी का यूज़ हो सके। The initiative is part of the central bank digital currency programme. Central bank digital currency programme को आरबीआई द्वारा 2022 में लॉन्च किया गया था। मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ कौन है इंडसइंड बैंक के? Sumant Kathpalia. NASSCOM signed an MOU with NRW Global to establish launchpad launchpad in which country? NASSCOM ने किस देश में लॉन्च पैड स्थापित करने के लिए एनआरडब्ल्यू ग्लोबल के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? सही आंसर ऑप्शन सी है जर्मनी। देखिए, national association of software and service companies यानी कि नैसकॉम, इन्होंने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया एनआरडब्ल्यू ग्लोबल बिजनेस के साथ to promote innovation, investment and technological exchange between North Rhine Westphalia in Germany and India. The MOU will lead to the establishment of first NASSCOM launchpad in Germany following its success in the UK. तो यूके में भी पहले जर्मनी ने अपना एक लॉन्च पैड लॉन्च मतलब इस्टेब्लिश किया हुआ है, अब दूसरा लॉन्च पैड होगा जर्मनी में, मतलब एक तरह का सेंटर नैसकॉम का। नैसकॉम की बात करें, राजेश नाम्बियार इसके चेयरमैन है, हाल ही में नियुक्ति हुई है इनकी। देवजनी घोष प्रेसिडेंट है, हेडक्वार्टर है नोएडा उत्तर प्रदेश एंड न्यू दिल्ली में। Central Depository Services Limited CDSL has recently become the first Indian depository to hold how many active dematerialization demat accounts? Central Depository Services Limited कितने सक्रिय डीमैटरियलाइजेशन यानी कि डीमैट खाते पंजीकृत करने वाली पहली भारतीय डिपॉजिटरी बन गई? सही आंसर ऑप्शन सी है टेन करोड़। देखिए, central depository services limited CDSL इसने अनाउंस किया है कि हमारे यहाँ जो number of active demat accounts हमारे प्लेटफॉर्म पर ये दस करोड़ का जो आंकड़ा है उसको पार कर चुका है। सीडीएसएल आपको जाना चाहिए लार्जेस्ट डिपॉजिटरी है हमारे देश में, ठीक है, in terms of active demat accounts and it allows investors to deposit securities by opening an account in electronic form. अच्छा, national securities depository limited NSDL और ये सीडीएसएल, ये दो हमारे देश में जो हैं डिपॉजिटरीज हैं जो भारत में ऑपरेट कर रही हैं और दोनों ही मुंबई बेस्ड हैं। लेकिन जो ये सीडीएसएल है ये इकलौती लिस्टेड डिपॉजिटरी है इंडिया में, लिस्टेड मतलब जो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है। फिलहाल जो टॉप स्टेक होल्डर्स हैं सीडीएसएल में ये बीएसई लिमिटेड है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, पीपीएफएएस म्यूचुअल फंड है, एचडीएफसी बैंक है एंड एलआईसी है। Neha Vohra is the MD and CEO of CDSL. तो ये जो तीसरा पैराग्राफ है ना, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा ये डेटा।
प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Igas is a popular festival in which state? Uttarakhand. Who sworn in as the eighth president of Maldives? Mohamed Muizzu. Kambala is an annual buffalo race held in which state? Karnataka. What is the maximum deposit limit for senior citizen savings scheme? 30 lakh rupees. Who is the president designate of the 28th Conference of Parties? Sultan Al Jaber. How many firms have been approved under the PLI scheme 2.0 for IT hardware? Answer is 27. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखते हैं। Bima Lokpal Day celebrated on which day? SBI holds how much stakes in Yes Bank and Jio Payments Bank each? The central government currently offers how many small savings scheme? What was the total number of bills passed by both the houses of parliament during the monsoon session 2023? Who unveiled the statue of Dr. B.R. Ambedkar standing at over 7 feet tall within the Supreme Court premises on Constitution Day? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य से ही बताएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या पार्टिसिपेट करने की कोशिश किया कीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें अपने दोस्तों के साथ, फेलो स्टूडेंट साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा ये आप जरूर बताइएगा। Thank you guys.